हम उम्मीद टूट गया है जितना उम्मीद कि फाइनल में सब की इतनी आशाय थी कि हम जीते हैं बहुत पुरा लग रहा है अब इसली क्योंकि ऐसा तो हर वक्त नहीं खेलता ना इंडिया टीम पर कभी वरोसा नहीं टूटा हमेशा से वरोसा था और हमेशा रहेगा क्योंकि टीम हमारी है हार जीत तो लगा रहता है लेकिन सपोर्ट का भी नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि कोई भी कुरूसियल चीज होता है तो थोड़ा सा हाटब्रेक मोमेंट होता है जैसे कि उस दिन न्यूजिलेंड का हुआ हमेशा बचारे सेमी फाइनल लेकिन वह नहीं जीत पाते हैं साथ अफिरिका भी आपने देखा होगा वह हमेशा क्वालिफाइट नहीं करते हैं वह एसां टीम के समी फाइनल से पाले हिछड़ जाते हैं चाही समी फाइनल खेलके तो ये टीम में होते रहता है और जो टीबी टीम होती है थोड़ा सा कि आशाय थी कि हम जीते लेकिन वो नहीं हुआ और बहुत ही हार्टब्रेकिंग और डिस्टपॉइंटिंग मोमेंट है सब के दियर तो काफी कम था कम से कम 300 प्लस तो बनाना ही चाहिए था ऐसे फाइनल माच में तो वो तो सबसे बड़ी वज़ा थी और लखने भी साथ नहीं दिया पूरा स्टेडियूम इंडियन फैन से भरा हुआ था लेकिन वो भी हल्प नहीं कर पाया बहुत बुरा लग रहा है और बेस अगर जीत हाण जीत आद में इतने दूर आता तो इतना उमीद शयाद नहीं था रहता पर कॉंटिनू कि विन हुआ है इसलिए बहुत जाद है उमीद था पर अब तो मतलब कोई भी उमीद नहीं जीती गया आस्ट्रेलिया तो बहुत जादा पुरा लग रहा है भी फिर च वो तो नहीं गया, बहुत ही कम स्कोर था फिर भी तीन वीकेट मिला पहले तब भी लगा कि नहीं शायद अभी भी बहुत ज्यादा ओप है फिर विकेट नहीं मिला, फिल्डिंग बहुत अच्छा हो सकता था इसने जैसे औस्ट्रियलिया ने किया उन्होंने बहुत रण रोक इस बार नहीं था हमारे किसमत में जायद अगली बार मिलेगा